Hello everyone, welcome to my secret recipe corner. आज हम बनाएँगे कॉर्नफ्लेक्स चाट। इस चाट को बनाने में सिर्फ़ आपको दो मिनट का टाइम लगेगा और ये चाट बहुत कम सामान से बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए बनाते हैं कॉर्नफ्लेक्स चाट। कॉर्नफ्लेक्स चाट बनाने के लिए हमें सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी कॉर्नफ्लेक्स की। सबसे पहले एक बाउल में डालेंगे थोड़े से कॉर्नफ्लेक्स, बारीक कटा हुआ खीरा, बारीक कटे हुए प्याज, बारीक कटे हुए टमाटर, एक कटी हुई हरी मिर्च। अगर आपको स्पाइसी पसंद नहीं है तो आप हरी मिर्च को स्किप कर दीजिए और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी नमकीन। आपके पास जो भी नमकीन हो वही इसमें डाल दीजिए। अब डालेंगे इसमें कुछ मसाले। वन टीस्पून चाट मसाला, वन फोर टीस्पून काला नमक, वन फोर टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टीस्पून सेंधा नमक और एक नींबू का रस। अब इसमें डालने के लिए हम बनाएँगे हरे धनिए की चटनी। उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। उसके लिए मैं एक मिक्सर जार में डालूँगी वन बाउल हरा धनिया, हाफ़ रफली चॉप टमाटर, हाफ़ रफली चॉप्ड प्याज, दो हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक, हाफ़ टी स्पून काला नमक और इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। देखिए हमने चटनी बना ली है। अब इसे भी कॉर्नफ्लेक्स चाट में ऐड करेंगे। चटनी डालेंगे वन टीस्पून टमाटो केचप और इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। कॉर्नफ्लेक्स चाट बनकर रेडी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Secret Recipe Corner को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी और वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए।